Saturn के साथ कुछ ऐसा हो रहा है जो आज से पहले कभी नहीं हुआ था और उसके ये rings पूरी तरह से गायब होने वाले हैं। NASA के मुताबिक मार्च 2025 तक सैटर्न हमें ऐसा दिखने वाला है और NASA ने ये खुद कंफर्म किया है कि सैटर्न के ये rings हमारे लिए डिसअपियर होने वाले हैं। मतलब सैटर्न की पहचान करोड़ों सालों से जिन rings की वजह से होती थी, जिसकी वजह से बच्चा बच्चा भी शनि ग्रह को पहचान सकता था, सैटर्न के वो खूबसूरत rings ही अब गायब होने वाले हैं। लेकिन आखिर शनि ग्रह के साथ ऐसा क्या हो रहा है और वहां पर ऐसी कौन सी घटनाएं हो रही हैं जिसे शनि ग्रह के लिए नहीं होना चाहिए था? NASA के हिसाब से इस प्रॉब्लम की जड़ सैटर्न के दो मून इंसेलेडस और टाइटन हो सकते हैं और NASA का यह भी मानना है कि उन मून्स पर लाइफ मौजूद हो सकती है। अब सवाल ये आता है कि क्या कोई इंटेलिजेंट लाइफ रेस्पॉन्सिबल है सैटर्न की इस तबाही के लिए? चलिए इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन अभी हम अपना फोकस करते हैं NASA के द्वारा खींची गई इन तीन फोटोज पर। अब आप इन्हें बड़े गौर से देखिए। दरअसल ये फोटोज अलग अलग सालों में खींचे गए थे, जिनमें से पहले वाले फोटो में सैटर्न की rings पर कुछ फेंट होल्स दिखाई दिए थे और फिर 25 साल बाद यानी 2004 में वो होल्स किसी न किसी वजह से गायब हो जाते हैं और अचानक से 2009 में वो होल्स अचानक से फिर से आ जाते हैं। यानी कि कुल मिलाकर सैटर्न की rings के साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर हो रही है। अब दरअसल NASA के गोडार्ड स्पेस फ्लाइट सेंटर के वैज्ञानिक डॉक्टर जेम्स ओ डोनाग्यू 2018 में खुद ने यह रिवील किया था कि NASA की टीम ये खुद जानती थी कि सैटर्न के rings काफी लंबे समय से गायब हो रहे हैं, क्योंकि वॉयजर 1 और वॉयजर 2 मिशंस ने लगातार स्टडी करने के बाद और इस एस्टिमेट लिमिट की डेडलाइंस करीब 300 मिलियन साल बाद बताई थी, इसलिए NASA ने इसके बारे में कभी भी नहीं बताया। लेकिन इसके बाद बढ़ते फैसिनेशन की वजह से NASA ने जुपिटर और सैटर्न को लगातार स्टडी करने के लिए फिर एक नए डेडिकेटेड मिशन को प्लान किया जिसका नाम है कैसिनी। और यही एक मिशन था जिसने सैटर्न के rings को लेकर एक अलार्म रेज किया। दरअसल सैटर्न के rings में जो होल्स बन रहे हैं वो एक ऐसे डिस्ट्रक्शन फिनोमिना की वजह से बन रहे हैं जो 300 मिलियन सालों में नहीं बल्कि 3 गुना ज्यादा तेजी से अगले 100 मिलियन सालों में ही सैटर्न के सभी rings को निगल जाएगा। तो फिर अब NASA ऐसा क्यों बोल रहा है कि साल 2025 में ही सैटर्न के सारे rings गायब हो जाएंगे? क्या NASA हमसे कुछ बात छिपा रहे हैं या फिर झूठ बोल रहे हैं? अभी थोड़ी देर में आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। लेकिन इससे पहले जब 2004 में कैसिनी स्पेसक्राफ्ट लॉन्च हुआ था, फिर कुछ समय बाद वो सैटर्न तक पहुंचा, तब NASA ने देखा कि सैटर्न के rings मेजरली आइस, पत्थर और वाटर से बने हैं और ये शायद आपको पहले से पता हो। फिर इसके बाद ये डिस्कवर किया कि ये rings जो बर्फीले पानी का बना है वो तेजी से बारिश के रूप में सैटर्न के ऊपर बरस रहा है और NASA ने यह बताया कि ये पानी की बरसात इतनी तेज है कि उसके हर छोटे एरिया में सिर्फ आधे घंटे में ही ओलंपिक साइज का एरिया भर जाता है। लेकिन सैटर्न पर पृथ्वी की तरह कोई वाटर साइकिल नहीं है। यहाँ पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सैटर्न पर कोई समुद्र है कि वहां से पानी भाप बनकर फिर से बरस जाता है, जैसे कि हमारी अर्थ पर वाटर साइकिल होता है। ऐसा सैटर्न पर बिल्कुल नहीं है।
यहाँ पर उसके रिंग्स पिघलकर उस पर बरसात और बाढ़ ला रहे हैं। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि सैटर्न के इन रिंग्स के पिघलने के पीछे खुद सैटर्न का ही हाथ है। अब दरअसल सूरज से आ रही यूवी लाइट्स जब सैटर्न के बर्फीले रिंग्स पर पड़ती है तब उसकी एनर्जी से रिंग में मौजूद बर्फीले टुकड़े पानी के मॉलिक्यूल्स एक्स्ट्रा हाइड्रोजन आयन लगाकर अपने आप को हाइड्रोनियम आयन में तब्दील कर लेते हैं। अब नॉर्मली ये छोटे छोटे हाइड्रोजन आयंस आउटर स्पेस में कहीं पर भी डिस्पर्स हो सकते थे, बट जैसे कि आपको पता होगा कि इलेक्ट्रिक चार्ज और मैग्नेटिज्म एक ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के दो स्पेक्ट्रम होते हैं और इसी वजह से ये चार्ज्ड हाइड्रोनियम आयंस सैटर्न के मैसिव मैग्नेटिक फील्ड की तरफ अट्रैक्ट होने लगते हैं और उसी के साथ H+ ions को बाहर फेंककर सैटर्न पर H2O यानी पानी बनकर बरस जाते हैं। लेकिन एक डिटेल स्टडी ये कहती है कि ये जो कुछ भी सैटर्न पर हो रहा है ये एक नेवर एंडिंग फिनोमिनन है, जिसके चलते और हर एक गुजरते सेकंड के साथ सैटर्न के सभी रिंग्स के अंश एक एक करके गायब होते जा रहे हैं। अब सवाल आता है उन होल्स पर जो एक मिस्टीरियस तरह से गायब होकर फिर से वापस आकर और फिर से गायब हो जाते हैं। आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? अब देखो, जैसे ही NASA का रीसेंट एक्सप्लोरर कैसिनी जब सैटर्न के बिल्कुल नजदीक जाता है और जब वो उसकी स्टडी कर रहा था तब NASA के साइंटिस्ट ने उन रिंग्स पर मौजूद होल्स के बीच में एक पैटर्न को नोटिस किया। उन्होंने ये देखा कि ये वियर्ड पैटर्न्स तब ज्यादा नजर आते हैं जब सैटर्न पर दिन और रात दोनों का ड्यूरेशन बिल्कुल सेम हो जाता है, यानी कि उसके इक्विनॉक्स के दौरान, यानी कि जब उसका इक्वेटर और उसके रिंग्स सूरज के साथ बिल्कुल अलाइंस हो जाते हैं। अब जैसा कि पृथ्वी के केस में ऐसा सिर्फ साल में दो बार होता है, एक 21 मार्च को और दूसरा 23 सितंबर को। लेकिन सैटर्न के बड़े ऑर्बिट की वजह से यही इक्विनॉक्स हर 15 अर्थ ईयर्स में वहां पर एक बार होता है और एक दिन के बजाय महीनों तक चलता है। लेकिन अब इन सब से क्या आपके दिमाग में भी यह सवाल आया, अगर इक्विनॉक्सेस के दौरान सैटर्न का इक्वेटर और उसके रिंग्स सूरज के साथ अलाइन हो जाते हैं और इसलिए उसकी बाहर वाले रिंग्स पर जब सनलाइट पड़ती है तब सैटर्न के अंदर की तरफ मौजूद रिंग्स में बर्फ पिघलकर होल्स क्यों बना रहे हैं? डेफिनेटली सैटर्न के रिंग्स में कुछ और भी हो रहा है जिसे शायद हम अब तक डिकोड नहीं कर पाए हैं। अब देखो, यहां पर कुछ इंडिपेंडेंट फिजिसिस्ट का मानना है कि ये इसलिए हो रहा है क्योंकि इक्विनॉक्स के दौरान सैटर्न के रिंग्स में तैरते आयंस चपटे रिंग्स में मिक्स होने के बजाय अपने आप को समेट के खड़े स्ट्रक्चर वाले स्पाइक्स बनाने लगते हैं। दरअसल इन फिजिसिस्ट के मुताबिक जब सूरज की रोशनी सैटर्न के अंदर वाले रिंग्स तक नहीं पहुंचती है तब उसके वो रिंग्स धीरे धीरे ठंडे होने लगते हैं और उन रिंग्स में मौजूद कुछ चीजों की मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज बढ़ जाती है। और ये कोई यूनिक फिनोमिना बिल्कुल नहीं है, ये तो नॉर्मली हर मैग्नेटिक चीज के साथ होता है क्योंकि किसी भी चीज में एटम्स नॉर्मली अलग अलग डायरेक्शन में वाइब्रेट होते हैं और इसकी वजह से उन एटम्स की मैग्नेटिक फील्ड्स एक दूसरे की ऑपोजिट डायरेक्शन में अलाइन होकर एक दूसरे को कैंसिल आउट करते हैं। लेकिन जब उस चीज का तापमान कम होने लगता है तब उनके एटम्स धीरे धीरे वाइब्रेट करना बंद कर देते हैं और उनका नेट मैग्नेटिज्म बढ़ जाता है।
यानी कि उन फिजिसिस्ट का एक्सप्लेनेशन अगर सही है तो शायद उन होल्स में मौजूद चीजें पूरी तरह से सैटर्न पर नहीं बरसी हैं, बल्कि सैटर्न के स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड के साथ अलाइन होकर सैटर्न के rings के कुछ अंश वहीं पर स्पाइक्स के रूप में ऊपर नीचे फ्लोट कर रहे हैं। और अगर ऐसा है तो फिर NASA ऐसा क्यों कह रहा है कि ये rings 2025 में पूरी तरह से गायब होने वाले हैं? अब अभी तक हमने ये देखा कि कोई भी कैलकुलेशन पूरी तरह से ये प्रूव नहीं कर रही है कि इतने जल्दी ये rings डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। कोई बोल रहा है 300 मिलियन साल और कोई बोल रहा है 100 मिलियन साल, और कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि rings में मौजूद चीजें वहीं की वहीं हैं और ऊपर नीचे फ्लोट कर रही हैं। लेकिन आखिर यहाँ पर सच क्या है? अब चलिए इस पूरी कंफ्यूजन को एक साइड में रख के हम 2025 वाली इस खबर को बड़े ध्यान से देखते हैं। हमें पता चला कि सैटर्न के rings 2025 में गायब तो होंगे, लेकिन वो सिर्फ पृथ्वी पर रहने वालों के लिए। क्योंकि जब हमने देखा कि NASA एग्जैक्टली मार्च 2025 के लिए कह रहा है, तो हमने ये कैलकुलेट किया कि उस मंथ में सैटर्न अपने किस फेज में होगा और वो पृथ्वी से कैसा नजर आएगा। और जैसे ही हमने इसकी खोज की तो सारी चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर थी। दरअसल मार्च 2025 में सैटर्न का इक्वेटर पृथ्वी और सूरज के साथ बिल्कुल परपेंडिकुलरली अलाइन होने वाला है, जिसका मतलब हमें पृथ्वी से सैटर्न के rings कुछ ऐसे दिखाई देंगे जैसे हम किसी प्लेन पेपर को उसके साइड से देखते हैं, और वो भी उसके एकदम दूर से। तो हमें क्या दिखाई देगा? बिल्कुल कुछ भी नहीं, और वो पेपर ऑप्टिकली पूरी तरह से गायब हो जाएगा। और यही सेम सैटर्न के rings के साथ भी हो रहा है। अब क्योंकि सैटर्न हमसे इतना ज्यादा दूर है कि जितनी देर में एक इंसान वहां तक पहुंचेगा, वहीं उतनी देर में दूसरा इंसान चांद को 18 बार छूकर पृथ्वी पर वापस आ जाएगा। और इसी सेम फिनोमिनन के चलते NASA वालों ने ऐसा कहा कि मार्च 2025 को सैटर्न के rings पृथ्वी से दिखना बंद हो जाएंगे कुछ समय के लिए। लेकिन ये बिल्कुल मत भूलिए कि 100 मिलियन सालों में ये rings वाकई में पूरी तरह से गायब हो जाएंगे। अब चलिए बात करते हैं उन दो अजीब सवालों पर। अब जैसा कि हमने शुरुआत में देखा था कि सैटर्न की दो मून्स पर एलियन लाइफ मौजूद होने की पॉसिबिलिटीज ज्यादा हैं, और ऐसा आखिर क्यों, और क्या वहां पर कोई इंटेलिजेंट एलियन लाइफ मौजूद है? अब रिसेंटली NASA को सैटर्न के दो मून्स टाइटन और इंसेलेडस पर कुछ बहुत ही स्पेशल कंपाउंड्स मिले हैं जो सेल मेम्ब्रेन से मिलते जुलते स्ट्रक्चर बनाकर वहां पर यूनिक जीवन की शुरुआत कर सकते हैं। अब देखो, आज से 3 से 4 बिलियन साल पहले पृथ्वी पर भी एग्जैक्टली यही सेम चीज हुई थी। अब उन दिनों सबसे पहले कोअसर्वेट नाम के कुछ मॉलिक्यूल्स बने थे और उन मॉलिक्यूल्स ने सेल मेम्ब्रेन जैसे शुरुआती स्ट्रक्चर्स बनाए थे, जिसके बाद ही कॉम्प्लेक्स डाइवर्ट लाइफ पैदा हो पाई थी। अब देखो, सेल मेम्ब्रेन के बिना कोई भी सेल बन नहीं सकता, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन सेल की दीवार होती है जो सेल के अंदर के एलिमेंट्स को इंटैक्ट रखती है ताकि अंदर रिएक्शन हो सके और लाइफ को फॉर्म करने के लिए एक स्टेबल एनवायरनमेंट मिले। अब दरअसल सैटर्न के मून्स के केस में साइंटिस्ट को वहां पर कार्बन और नाइट्रोजन से बने एक्रिलोनाइट्राइल से बने कुछ कंपाउंड्स मिले और NASA का ये कहना है कि ये कंपाउंड्स कोएसलरेट की तरह ही एक साथ आकर सेल मेम्ब्रेन बना सकते हैं। अब जैसे कि कोअसर्वेट के लिए पानी की जरूरत पड़ी थी, लेकिन एक्रिलोनाइट्राइल के लिए मीथेन और ईथेन की जरूरत पड़ती है एज ए सॉल्वेंट के रूप में। और इन चीजों की तो सैटर्न पर नदियां बहती हैं और कुल मिलाकर सैटर्न बहुत ही फेवरेबल सिस्टम है एक्रिलोनाइट्राइल बेस्ड सेल सिस्टम को सस्टेन करने का।
यानी कि सेल अर्लियर की तरह अभी तो नहीं, लेकिन फ्यूचर में टाइटन और एनसेलाडस पर नए प्रकार के जीव पनप सकते हैं। यहाँ पर सब कुछ है, लेकिन अब जरूरत है टाइम की और साइंटिस्ट की ये थ्योरी साकार होने की। फिलहाल हम सिर्फ वेट कर सकते हैं, क्योंकि NASA अपने नए ड्रैगन फ्लाई मिशन के तहत 2027 तक NASA उसकी डिटेल जांच पड़ताल करने वाला है, जिसके बाद हमें टाइटन की और भी कई सारे राज मालूम पड़ने वाले हैं। दोस्तों, आज की ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। इससे पहले की वीडियोस में हमने डिस्कस किया था कि शनि ग्रह के चांद टाइटन पर लाइफ कैसी मौजूद है। वहां पर पृथ्वी की तरह नदियां, पहाड़ और समुद्र भी पाए जाते हैं, लेकिन क्या अभी भी वहां पर कोई जीवन पनप रहा है? इसे जानने के लिए आप हमारे इस वाले वीडियोस को देख सकते हैं। और space से जुड़े ऐसे ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Kimti Space को subscribe करें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।